एलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटू चैनल अबाउट एडफ़न आज हम बात करेंगे 4G वा 5G में क्या अंतर है और 5G 4G से किस तरीके से बहतर है तो चलिए सू करते हैं 4G Mobile Phones Wireless Internet की चोथी PDA जिसे 3G की OFDMA यानि और्थो फ्रिक्वेंसी डिविजन मल्टिपल एक्सेस तक्निक से अपग्रेड किया गया है 5G भी उसी तरीके से काम करता है लेकिन उच्छ रेडियो फ्रिक्वेंसी का यूज करता है उन हाई बैंड को मलेविटर विप कहा जाता है 4G वा 5G में अंतर बात करें डाटा बैंड विद की तो 4G में 200 Mbps है वहीं 5G में 1 Gbps से उपर है स्पीड की बात करें तो 4G में 100 Mbps वहीं 5G में आदर से स्पीड 10 Gbps से उपर है लेटेंसी अर्थात मैंसेज भेजने और रिसीव करने के बीच में लगा टाइम लेटेंसी होती है 4G में 50 Mbps है वहीं 5G में 1 Mbps है 5G से क्या क्या बदलावाएंगे 5G 4G और 3G की तुला में अधिक विस्वसनिया है 5G से कोई मूवी कुछी सेकिंड में डाउनलोड कर पाएंगे बिना वफरिंग के 4K फिल्म स्ट्रीम हो पाएगी वर्च्वल टेकनोलजी में विकास होगा 5G में High Capacity और Low Latency के कार किसी भी डिवाइस को दूर से ही मुवाइल से कंट्रोल कर पाएंगे Internet of Things जैसे डिवाइसे में साहिता मिलेगी आपके Daily Reduktionics Users डिवाइस स्मार्ट बन जाएंगे 5G से हर फिल्ड में Revolution आएगा जैसे Smart Development, Smart Power Grade, Connected Logistics, AI, Internet Healthcare, Smart Factory